और दोस्तों स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Eklavya astrology में। और दोस्तों आज फिर से मौजूद हूँ मैं एक नई वीडियो के साथ। जैसे कि हर वीक मैंने एक फर्स्ट हाउस से रिलेटेड, सेकंड हाउस से रिलेटेड, थर्ड हाउस से रिलेटेड एक सीरीज स्टार्ट किया था। प्लैनेट्स इन लग्न को हमने डिस्कस किया कि प्लैनेट्स इन लग्न को आपकी इंटेलिजेंस को कैसे इफेक्ट करता है, आपकी पर्सनैलिटी को इफेक्ट करता है, आपकी सेल्फ यानी कि आपके सेल्फ एस्टीम को इफेक्ट करता है, आपकी इंडिविजुअलिटी इन एक्शन क्या होता है, आपकी इंडिविजुअल इंडिविजुअलिटी को कैसे इफेक्ट करता है। तो जब फर्स्ट हाउस में प्लैनेट की बात हुई तो अब हम फर्स्ट लॉर्ड को समझेंगे और पराशरी का जो सूत्र है, कॉन्सेप्ट है, हम उस उसको समझेंगे कि वो एक्चुअली में लगन लॉर्ड करता क्या है और लगन लॉर्ड है क्या। देखिए लगन आपकी फिजिकल अपीयरेंस के बारे में बताता है, ठीक है, वो ये नहीं बताएगा कि आप आप क्या हैं एक्चुअली में, वो आपका फिजिकल एक्सपीरियंस है। आप देखिए लग्नेश जिसका लगन में होगा वो फिजिकली स्ट्रांग होगा, इसीलिए स्पोर्ट्स की जो चीज़ें देखते हैं कि स्पोर्ट्स कौन खेल सकता है, स्टेमिना, स्टेमिना फर्स्ट हाउस से देखा जाता है कि आपका कितना स्टेमिना है, और स्टेमिना का जो कारक है वो मार्स है। तो वैसे ही एक कारक का कॉन्सेप्ट है, जैसे लाल किताब में कारक का जो कॉन्सेप्ट है वो इस तरीके से इस्तेमाल होता है कि सूर्य पहले भाव का कारक है, तो जो भी प्लांट लगन में बैठेगा वो सूर्य को इफेक्ट करेगा। राहु लगन में बैठा तो इट्स लाइक कि आपके सूर्य, आपके पिता, आपकी इंडिविजुअलिटी, आपके कॉन्फिडेंस को इफेक्ट करेगा वो सीधा सीधा, ठीक है। पराशरी में भी वही सिस्टम है कि सूर्य पहले भाव का कारक है तो सेल्फ को रिप्रेजेंट करता है, इंडिविजुअलिटी को रिप्रेजेंट करता है, अपना कितना वैल्यू है, अपना कितना वैल्यू है वो सूर्य से पता चलता है, लगन से पता चलता है। लग्नेश क्या है, लग्नेश जहां पर भी बैठता है वो आप ऐसे समझिए कि वो सूर्य और मंगल की ऊर्जा है, यानी आपका बॉडी एंड सोल उस भाव में है। आप ये देखते होंगे, ये आपने बहुत बार सुना भी होगा, हमने जब पिछले बहुत सारे वीडियोस पढ़े हुए हैं ascendant lord in the twelve houses, दो पार्ट में है, तो आप उसको सुन सकते हैं, अपूर्व पाठक जी के साथ है डिकोडिंग ascendant Lord. उसको जब आप सुनेंगे कि पराशरी में ऐसा क्यों कहा गया, बहुत सारी टेक्निक्स थी उसमें कि पराशरी ज्योतिष में ये ऐसे ये जो श्लोक है ये क्या दिखाता है कि हमें कैसे लग्नेश को समझना चाहिए। लेकिन एक और चीज है कि लग्नेश जिस भाव में है आपका फोकस वहीं पे है, आप पूरी उम्र वहां पे उलझे हुए रहेंगे। वो चीजें, वो सैन ऊर्जा, जैसे भृगुनंदी नाड़ी में क्या होता है कि बृहस्पति जिस भाव जिस राशि में होगा आप उसी ऊर्जा से हमेशा सराउंडेड रहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप इसको ऐसे समझें कि बृहस्पति अभी मेष राशि में है, राहु के साथ है, तो आप देखिए कि जीव को क्या पसंद है, जीव किस ऊर्जा से प्रभावित है।
चाहे वो इन टर्म्स ऑफ एंटरटेनमेंट हो, चाहे वो स्पोर्ट्स में हो, चाहे कैसे। आप देखिए कि जीव इस समय बहुत अग्रेसिव स्टेट में है। आप देख रहे होंगे एक्सीडेंट है, बर्निंग इंजरीज है, राइट्स हैं, ये सारी चीजें हो रही है। जुपिटर राहु इन एरीज। तो जीव जिस राशि में होता है या जिस राशि में होकर के जिस ग्रह से प्रभावित होता है, वो ये दिखाता है कि आप जहाँ पैदा हो रहे हैं वहां पे क्या क्या चीजें हैं आसपास, आपकी पर्सनैलिटी कैसे डेवलप हो जाती है जीव बृहस्पति से। तो जुपिटर एरीज वाला कैसे है, ब्लंट है, डायनामिक है, मार्शियन एनर्जी है उसके अंदर। आप देखेंगे इस समय जो मूवी भी है, मूवीज भी चलेंगी, जो ब्लॉकबस्टर होंगी वो ऐसी होंगी जो एक्शन मूवीज होंगी, जैसे गद्दर टू है ना। इस समय क्या है उसमें, भारत पाकिस्तान है, आर्मी है, पुलिस है, लड़ाई झगड़ा, एक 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 तरह की एक्शन मूवीज। तो जीव जो पैदा हो रहे हैं इस समय, उनके अंदर भी एरीज का कुछ ना कुछ गुण अलग अलग मात्रा में पाए जाएंगे। दूसरे प्लैनेट्स उसको डिफरेंट तरीके से मैनिफेस्ट करेंगे। कोई जिम जाने वाला बन जाएगा, है ना, कोई बहुत ही अग्रेशन वाला बन जाएगा, कोई पुलिस में जाएगा। जुपिटर एरीज की क्वालिटी मैं बता रहा हूँ। तो ये नाड़ी का कॉन्सेप्ट है। लेकिन पराशरी ज्योतिष में लग्नेश आपकी प्राण शक्ति है। लग्नेश जिस भाव में बैठता है, आपकी सोल एंड बॉडी यानी कि आपका पूरा फोकस उस भाव उस राशि में होता है। योग देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जैसे एक और चीज समझ लेते हैं इससे पहले कि कुछ लगन ऐसे हैं, जैसे मेष लगन है, वृश्चिक लगन है, कुंभ लगन है, मकर लगन है। इसमें जो लगन के स्वामी होंगे वो क्रूर ग्रह हो जाएंगे, यानी कि शनि और मंगल। तो जिस भाव में जाएंगे वहां पे एक दिक्कत जरूर करते हैं, आपकी ऊर्जा को एग्जॉस्ट करते हैं। एक्चुअली लग्नेश जिस भाव में बैठेगा, आप अपने पूर्व जन्म के कर्मों को बर्न करते हैं, वहां पे सबसे ज्यादा बर्न करते हैं। जैसे किसी ने मुझसे पूछा, मेरा लग्नेश सेकंड हाउस में है, जेमिनाई असेंडेंट है, लग्नेश सेकंड हाउस में है, तो आप ये देखें कि वो व्यक्ति सिंगर है। सब सिंगर नहीं होंगे, लेकिन वो अपनी प्राण शक्ति, अपनी ऊर्जा को खर्च कैसे कर रहा है, बोल करके, गा करके। तो उसकी ऊर्जा कहाँ पे जा रही है, सेकंड हाउस में जा रही है। किसी और की पैसे के थ्रू, हो सकता है बैंक में काम करे, वेल्थ, हो सकता है फैमिली के लिए जा रही है, बोलने में बहुत ज्यादा जोर लगा रहा हो, फूड से अटैच्ड है, इस तरीके से मैनिफेस्ट करेगा। मैलेफिक प्लैनेट जैसे शनि और मंगल होंगे तो डेफिनेटली परिवार से दूर करेंगे, परिवार के लिए जीवन भर कुछ ना कुछ करता रहेगा। लग्नेश सेकंड हाउस में एक जस्ट एग्जाम्पल बता रहा हूँ कि जेमिनाई असेंडेंट में मिथुन लगन में बुध एक कोमल, एक एक शुभ ग्रह द्वितीय भाव में जाता है, तो उसकी वाणी के थ्रू, अपनी कम्युनिकेशन के थ्रू अपनी एनर्जी को एग्जॉस्ट कर रहा है, वो बोल करके, गा करके, ठीक है, लोगों के साथ बहुत ज्यादा इंटरेक्ट करके। तो डिफरेंस आएगा कि एक शुभ ग्रह और एक पापी ग्रह के लग्नेश होने से एक डिफरेंस जरूर आता है।
अब वो बुध की जगह अगर मंगल हो जाए तो वो जोर से बोलेगा, रूडली बोलेगा, बहुत एनर्जी लगा करके एक्सेजरेट करेगा। किसी बात पे अगर बोलना स्टार्ट किया तो एक्सेजरेट कर जाएगा वो, उसकी बहुत ज्यादा इंटेंसिटी, बहुत हाई पिच कर देगा, उसको बोलने में बहुत ज्यादा उस प्राण शक्ति जाएगी। तो टेक्निक ये है कि लग्नेश जिस भाव में होगा आप उससे रिलेटेड कर्म को बर्न करते हैं, आपकी प्राण शक्ति वहां सबसे ज्यादा खर्च होती है। जैसे लग्नेश किसी का लगन में होता है, ascendant Lord जब असेंडेंट में बैठता है तो आप ये देखें कि व्यक्ति का फिजिकल स्ट्रक्चर बहुत अच्छा होता है, कुछ भी खाया पिएगा लगेगा, जब तक कि दूसरे प्लैनेट कुछ उसको पाप कर्तरी में नहीं करते हैं या एस्पेक्ट ना करें या नवांश में नीच का ना हो जाए। लेकिन लग्नेश अगर लगन में है तो उसकी पर्सनालिटी ऐसी होगी कि वो, क्योंकि वो फिजिकली फिट है, फिजिकली उसका स्ट्रक्चर बहुत अच्छा होगा। ये पहला कंडीशन है। आप देखने में ऐसे लगेंगे कि लाखों की भीड़ में वो अकेला चमकेगा, उसका एक प्रभाव है। पराशर में कहते हैं कि लग्नेश लगन में हो तो इसकी दो शादी होंगी, लेकिन वो सिंबॉलिक है। वो ऐसा क्यों कहते हैं? पराशरी ज्योतिष का पहला ही सूत्र है लग्नेश को लेकर के कि लग्नेश लगन में होगा दो शादी होगी। आप देखिए कि लग्नेश जब लगन में होता है, मजबूत होता है, तो आप सामने वाले को इंप्रेस करते हैं। ये पुराने टाइम में लिखे हुए श्लोक हैं, इसको आप सिंबॉलिक तरीके से समझिए, इसको समझिए कि ऐसा क्यों कहा गया। उसके अंदर एक स्टैमिना है, उसके अंदर वो शक्ति है। लग्नेश चीजों को भोगता है, कोई भी चीज भोगनी है मुझे लग्नेश स्ट्रांग चाहिए, चाहे शादी का सुख हो, चाहे वो खाने पीने का, कपड़ों का सुख हो। आप महंगे से महंगा पहन लीजिए, लेकिन आपका अगर फिजिकल स्ट्रक्चर अच्छा नहीं है, आपका लग्नेश अच्छा नहीं है, तो आप पे सूट नहीं करेगा वो। लेकिन अगर आप सूखी रोटी भी खाते हैं वो भी आपको लग जाएगा, लग्नेश अगर लगन में बैठा हुआ है और बहुत अच्छी स्थिति में है तो। ठीक है, कॉन्फिडेंट होता है, क्योंकि first impression is the last impression, ये लगन से देखा जाता है। तो लग्नेश अगर लगन में है तो आप ये सोचिए कि आपके लिए वैसे ही चीजें आसान हो जाती, क्योंकि आपका एक पर्सनालिटी का इंप्रेशन सामने वाले पे पड़ रहा है। और केंद्र और त्रिकोण दोनों है लग्नेश, तो लग्नेश बहुत इंपॉर्टेंट है। लग्नेश डायनामिक चीज है। आप जीवन में कैसे ग्रो करेंगे, ग्रो करेंगे तो भाई हाइट बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी, ये चीजें देखी जाती है लग्नेश की स्थिति। डायनामिक है क्योंकि लग्नेश, लगन स्थिर है, लग्नेश डायनामिक है। आप बड़े हो रहे हैं तो आ लग्नेश, ये समझिए कि लग्नेश बड़ा हो रहा है, इसको आप ऐसे समझेंगे। आप खा पी रहे हैं, आपको लगा कि नहीं लगा। कुछ लोग होते हैं उनको बहुत सारी चीजें तो खाया पिया नहीं लगेगा, हाइट नहीं बढ़ी, सेहत नहीं बनी, बहुत सारे लोग उनको एडवाइस करते हैं फिर ऐसा किया करो वैसा किया, ये लग्नेश की कमी है। तो जब लग्नेश लगन में होगा तो आदमी सबसे ज्यादा सेल्फ यानी अपने, अपने से संबंधित चीजों को, कर्म को, अपनी फिजिकल बॉडी से रिलेटेड चीजों को, ठीक है, करने के लिए पैदा हुआ है, इंडिपेंडेंट काम करना पसंद करेगा।
अपने को महत्व ज्यादा देगा। लग्नेश लगन का एक नेगेटिव पॉइंट है कि बहुत ज्यादा अपने अंदर एक ईगो आ जाना, अपने अं-, अपने बारे में सेल्फ सेंट्रिक हो जाना, ये इसका नेगेटिव पॉइंट हो जाता है। लग्नेश लगन में है तो अपनी सेहत का ध्यान रखना अच्छी बात होती है, अपने बारे में सोचना बहुत अच्छी बात होती है, ठीक है। तो व्यक्ति के अंदर क्या है, व्यक्ति अपने सेल्फ को लेकर के सबसे ज्यादा कार्य करेगा इस जीवन में, अपनी ऊर्जा अपनी सबसे ज्यादा अपने लिए सोच करके खर्च करेगा। लग्नेश द्वितीय भाव में मैंने आपको बताया कि लग्नेश जब द्वितीय भाव में हो, जैसे किसी का कैप्रिकॉर्न असेंडेंट है और लग्नेश द्वितीय भाव में है, तो यहाँ शनि है, लग्नेश है लेकिन मैलेफिक है, परिवार में परेशानी, कुटुंब में परेशानी, इनिशियल जीवन में आर्थिक स्थिति अच्छी ना होना, ये भी हो सकता है। हो सकता है धन की प्राप्ति करेगा वो, धन जैसे जैसे जीवन में आगे बढ़ेगा धन की प्राप्ति करेगा। हो सकता है बोलने में बहुत जोर लगाता है, लोग कहते हैं अरे बातें बहुत करता है, उसकी जो ऊर्जा है एग्जॉस्ट कैसे करेगा वो अपने आप को, बोल करके या फूड से रिलेटेड काम करके या वेल्थ से रिलेटेड, पैसे से रिलेटेड, परिवार के लिए जीवन भर कुछ ना कुछ करता रहेगा, उसको परिवार में बड़ा बनना पड़ेगा। तो अपने कर्म को कैसे एग्जॉस्ट करेगा वो, परिवार के लिए चीजें करके, प्रायोरिटी परिवार हो जाएगा, भले ही उनसे दूर रहता हो, भले ही उनसे बनती ना हो, ठीक है। हो सकता है फूड से रिलेटेड कुछ काम करता हो, हो सकता है बहुत अच्छा स्पीकर हो, लग्नेश सेकंड हाउस हो, जैसे मैंने एग्जांपल दिया कि जेमिनाई असेंडेंट है, लग्नेश द्वितीय भाव में, व्यक्ति सिंगर है, गाने गाता है, बोल करके कर्म को एग्जॉस्ट कर रहा है, वो गा करके अपनी प्राण शक्ति को, मतलब आप थकेंगे कैसे, एक होता है ना आदमी थकान महसूस करता, कहाँ पे आपकी एनर्जी सबसे ज्यादा वेस्ट करेंगे आप या एनर्जी को यूटिलाइज करेंगे, तो वो सेकंड हाउस है, ठीक है। हो सकता है आप बैंक में, फाइनेंस में, ज्वेलरी से रिलेटेड या फेस से रिलेटेड कुछ काम करने वाले, वॉइस ओवर आर्टिस्ट भी हो सकते हैं, बहुत सारी चीजें हैं जो हो सकती है, लेकिन आपके लिए द्वितीय भाव परिवार सबसे इंपॉर्टेंट है। लग्नेश जब थर्ड हाउस में बैठता है तो आप अपनी एनर्जी को कहाँ लगाते हैं, third house related activity, communication, writing, short journeys, sports, लिखना, ये सारी चीजें। और आप हमेशा कहाँ पर, जहाँ पर लग्नेश बैठता है ना, आप देखिए उसको पाक लगन कहा जाता है। लग्नेश जिस भाव में बैठता है उसको पाक लगन, समथिंग इज कुकिंग, मतलब वहाँ पे आपकी फायर है। तो अगर ये थर्ड हाउस में कोई लग्नेश एक अग्नि तत्व का ग्रह होकर के अग्नि तत्व की राशि में बैठ जाए, सूर्य मंगल के प्रभाव में हो जाए, तो ये आपको थर्ड हाउस रिलेटेड चीजों में बर्न करेगा। वहाँ पे आपके रिश्ते गड़बड़ा जाएँगे अपने सिबलिंग के साथ।
आपकी लिविंग सिग्निफिकेशन में दिक्कतें करेगा। लेकिन आप किससे जुड़े हुए हैं? आप थर्ड हाउस रिलेटेड एक्टिविटी से जुड़े हुए हैं जीवन। थर्ड हाउस बिजनेस का होता है, एंटरप्रेन्योरशिप का होता है। बड़े बड़े राइटर्स के चार्ट में लग्नेश और थर्ड हाउस का कनेक्शन, मार्केटिंग, बोलना, ये सारी चीजें करते हैं। या थर्ड हाउस में मान लीजिए लग्नेश बैठा है, मार्स केतु के इन्फ्लुएंस में है, लड़ाई झगड़ों में इन्वॉल्व हो जाएगा, लॉ में इन्वॉल्व हो जाएगा, सर्जरी में इन्वॉल्व हो जाएगा, बिकॉज मार्स केतु नीडल का कॉम्बिनेशन। तो लग्नेश जब थर्ड हाउस में बैठेगा तो इस तरीके से कार्य करेगा। लग्नेश को आप ऐसे समझें कि वो सूर्य और मंगल की ऊर्जा है, तो सूर्य मंगल की युति भी अगर किसी भाव में है वो बहुत प्राइम हाउस हो जाता है। सूर्य मंगल की युति अगर आपके मान लीजिए एट्थ हाउस में है तो आपको रिसर्चर, ऑकल्ट, ज्योतिषी बना देता है बहुत अच्छा, स्टॉक मार्केट में काम करने वाला, कमीशन से जुड़ा काम, एट्थ हाउस बहुत प्रोमिनेंट हो जाएगा आपके जीवन में। तो लग्नेश भी सूर्य और मंगल की ऊर्जा है। कारक का ज्यादा इन्फ्लुएंस करता है कोई भी ग्रह, इसको आप समझे सूर्य वहां पर है। आप संसार को क्या दे सकते हैं, आप सोसाइटी को क्या सिखा सकते हैं, वो भी लग्नेश से पता चलता है, उसको हम कभी और डिस्कस करेंगे। फॉर एग्जाम्पल आपका शुक्र लग्नेश है, मान लीजिए लिब्रा असेंडेंट है, तो शुक्र यहाँ पे थर्ड हाउस में धनु राशि में बैठेगा, तो व्यक्ति ज्ञानी तो होगा ही होगा, शॉर्ट ट्रेवल्स ऑफनली उसको पसंद होंगे, ठीक है, कम्युनिकेशन में अच्छा होगा, पर हो सकता है छोटे भाई बहनों से दिक्कतें हो उसको, या छोटे भाई बहन हो ही ना। लेकिन एक शुभ ग्रह है थर्ड हाउस में बैठा, तो थर्ड हाउस की सिग्निफिकेशन से आपको अच्छे तरीके से लाभ जरूर देगा, ठीक है। व्यक्ति सेल्फ मेड पर्सनालिटी होता है, उसको जीवन में बहुत परिश्रम करना पड़ता है, ठीक है, अपने सेल्फ एफर्ट से, अपने एक समझिए कि वो जैसे बहुत हार्डवर्क और मेहनत से वो भाग्य बनाता है, क्योंकि यहाँ लग्नेश थर्ड हाउस में होकर के नाइन्थ हाउस को देखता है। मान लीजिए अगर आपका कर्क लगन है और लग्नेश थर्ड हाउस में है, चंद्रमा है और थर्ड हाउस में है, तो चंद्रमा वर्गों में चला गया, डुअलिटी देगा, राइटिंग कैपेबिलिटी देगा, ठीक है, ट्रैवल पसंद होगा, शॉर्ट जर्नीज करना, ये सारी चीजें होंगी। माइंड हमेशा लर्निंग में लगा रहेगा, क्यूरियोसिटी होती है, ऐसे लोगों के अंदर बहुत ज्यादा क्यूरियोसिटी होती है, जीवन भर कुछ ना कुछ सीखना, लग्नेश थर्ड हाउस में, ठीक है। तो आप इसको ऐसे एनालाइज कर सकते हैं। शुभ ग्रह थर्ड हाउस में जाता है, बहुत अच्छा है।
लेकिन सबसे बड़ी बात है कि लग्नेश जिस भाव में गया वहां पर आप अपनी ऊर्जा को खर्च करते हैं, वहां पे आपको कर्म को बर्न करना है, वहां दिक्कतें आएंगी जरूर। आप लग्नेश जिस भाव में बैठा वहां दिक्कतें आएंगी जरूर। आप कई बार ये देखा गया है कि लग्नेश लगन में भी बैठा है तब भी व्यक्ति को स्वास्थ्य संबंधी परेशानी, अपने को फिट रखना उसकी सबसे ज्यादा जरूरत या मजबूरी हो जाती है। लग्नेश फोर्थ हाउस में बैठा, अब मान लीजिए मकर लगन ही हो, लग्नेश नीच का हो जाएगा फोर्थ हाउस, लगन को खराब करेगा, फोर्थ हाउस को भी खराब करेगा, मदर को प्रेशर क्रिएट करेगा, मदर के साथ रिलेशन को दिक्कतें करेगा। तो मैलेफिक है, जैसे एरीज असेंडेंट है, मार्स फोर्थ हाउस में गया, दिक्कत है, मदर के लिए परेशानी जरूर क्रिएट करेगा आपका लग्नेश। तो लग्नेश फोर्थ हाउस में गया, आप हमेशा फोर्थ हाउस यानी कि मदर, मदरलैंड। अगर मान लीजिए यहाँ पे एक एग्जांपल समझिए कि अगर आपका धनु लगन है तो लग्नेश फोर्थ हाउस में अपने घर में जाएगा, तो हो सकता है आप किसी समंदर के किनारे रहते हो, पानी वाली जगहों के पास रहते हो, जैसे मुंबई है। आप फोर्थ हाउस से बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं, जैसे प्रॉपर्टी से, अपनी मदर लैंड से, जहाँ पैदा हुए वहाँ से आप जुड़े हुए हैं, कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हैं आप, इस वे में आप कर्म को एग्जॉस्ट कर रहे हैं। लेकिन क्योंकि एक शुभ ग्रह है तो आपको अच्छे रिजल्ट ज़्यादा मिलेंगे, आप वहाँ के फ्रूट को अच्छे वे में भी बहुत इंजॉय करेंगे। लेकिन अगर वो पापी ग्रह है तो दिक्कतें हैं आपको फोर्थ हाउस में, घर बना देगा, लिविंग नॉन लिविंग थिंग को बढ़ा देगा, लेकिन दिक्कतें भी करेगा। वहां से दूर जाना पड़ सकता है, माता से दूर जाना पड़ सकता है, मदरलैंड से, होम टाउन से बहुत दूर जाना पड़ सकता है। मेंटल एंग्जाइटी देगा आपको, आपकी खुशी को छीन लेगा, आप अशांत रहेंगे जीवन भर। तो बहुत सोच विचार करना, नेगेटिव वे में कर्म को एग्जॉस्ट करेंगे आप अगर आपका मैलेफिक प्लैनेट लग्नेश फोर्थ हाउस में, ठीक है, आपको अपना वो चीजें छोड़ने के लिए मजबूर करेगा कि आप यहाँ से दूर चले जाएं, <clears throat> कहीं ना कहीं स्ट्रगल देगा। तो लग्नेश फोर्थ हाउस में आपका कर्म क्या एग्जॉस्ट हो रहा है, फोर्थ हाउस रिलेटेड चीजों में एग्जॉस्ट हो रहे हैं आप, गाड़ी में। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ, तुला लगन है, तुला लगन में शुक्र चौथे भाव में बुध के साथ है, छोटा बच्चा है और उसको ऑब्सेशन है गाड़ियों का, बहुत ज्यादा ऑब्सेशन है गाड़ियों का, क्योंकि लग्नेश शुक्र ही है और वो फोर्थ हाउस में बहुत अच्छी स्थिति में है, तो वो हमेशा गाड़ियों के बारे में सोच करके गाड़ियां चलाना, गाड़ी के बारे में, मतलब उसी में इन्वॉल्व है वो। घर के इंटीरियर्स, घर को ही सजा रहा है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो घर में ही बिजी रहेंगे, घर को ही सजाते रहेंगे, घर को ही सोचते रहेंगे, यहाँ ये बना दूं, इसको ये कंस्ट्रक्ट कर दूं, इसको थोड़ा सा बढ़ा दूं, वहां पे एग्जॉस्ट कर रहे हैं। वो आपका कर्म भी है, बस मैलेफिक है तो नेगेटिव वे में ज्यादा करेगा, पॉजिटिव वे में कम करेगा। शुभ ग्रह है तो पॉजिटिव वे में ज्यादा करेगा।
ठीक है, लग्नेश आपका फिफ्थ हाउस में है, आपको बहुत क्रिएटिव बना सकता है, गवर्नमेंट जॉब में हो सकते हैं आप, राज्य सुख की प्राप्ति करेगा, स्कॉलरशिप दे सकता है आपको। जैसे फॉर एग्जांपल धनु लगन है और जुपिटर फिफ्थ हाउस में है, बहुत ज्ञानी बनाएगा, नॉलेज, पढ़ने लिखने का शौक, होल लाइफ लर्नर होगा। हो सकता है आपको स्कॉलरशिप मिलती है, हो सकता है आपको मेडल्स मिले हों लग्नेश फिफ्थ हाउस में। लेकिन कहीं ना कहीं बच्चों में फिफ्थ हाउस रिलेटेड मैटर्स में, लव रोमांस रिलेशनशिप में आपको दिक्कतें भी क्रिएट करेगा, स्पेशली अगर वो मैलेफिक है, पापी ग्रह है तो। वहां पे आप सबसे ज्यादा कर्म एग्जॉस्ट करेंगे, वहीं पे आपका फोकस चल जा रहा है, आपका बॉडी एंड सोल वहीं पे रहेगा, फिफ्थ हाउस रिलेटेड मैटर्स में रहेगा। तो फिफ्थ हाउस में है तो आपको एक कई बार सडनली डिसीजन लेना, सडन डिसीजन की वजह से, इंपेशेंट होकर के डिसीजन लेने की वजह से, गलत डिसीजन की वजह से, क्योंकि आपका फिफ्थ हाउस सोचने समझने की क्षमता है, प्लानिंग है, स्पेशली फायर साइन में है अगर लग्नेश बैठा हुआ है तो आपको दिक्कतें क्रिएट करेगा। चाइल्ड बर्थ होने में दिक्कत कर सकता है लग्नेश फिफ्थ हाउस में फायर साइन में हो, क्योंकि हीट बहुत ज्यादा है। ठीक है, अग्रेसिव मोड में रहना, माइंड के अंदर एक क्विकनेस रहेगी। लग्नेश फिफ्थ हाउस में है, फायर साइन में है। ठीक है, व्यक्ति पैशनेट बहुत होता है, जहां लग्नेश है वहां पैशनेट बहुत हो जाएगा। जैसे धनु लगन है, जुपिटर लग्नेश है फिफ्थ हाउस में, the native will be very passionate about learning. मंत्र जाप हो सकता है आप मंत्र जाप करने में अपनी एनर्जी को लगा रहे हैं, क्योंकि मंत्र शक्ति का है, मंत्र उच्चारण का है, फिफ्थ हाउस क्रिएटिविटी का है। तो आपका मेन फोकस कहाँ है, आपका, आप अपने कर्म को कैसे बर्न करेंगे, आप फिफ्थ हाउस रिलेटेड एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हो जाएंगे पूरी तरीके से इस जीवन में। लग्नेश अगर सिक्स्थ हाउस में है तो आप इसको ऐसे समझे कि छठा भाव किस चीज का है, रोग, ऋण, शत्रु, कंपटीशन का है। डॉक्टर्स के चार्ट में पाया जाता है, क्योंकि छठे भाव में एनर्जी वेस्ट अपनी जाएगी उसकी। लग्नेश छठे भाव में है, ऑडिट का है छठा भाव, इंस्पेक्शन का है छठा भाव, सीए का है, लॉयर्स का है, तो इन सारी चीजों में इन्वॉल्व हो सकता है वो आदमी। छठा भाव हो सकता है ये उसका प्रोफेशन बन जाए, इसलिए वो अपनी ऊर्जा को वहां पे खर्च कर रहा है, कर्म को वहां पे बर्न कर रहा है। या व्यक्ति स्वयं रोगी है, मेहनत बहुत करता है, सामने वाले लोग कॉम्पिटिटिव नेचर रखते हैं। लेकिन मान लीजिए आपका लग्नेश छठे भाव में हो और लगन पे शनि राहु का इन्फ्लुएंस है, तो आपको आलसी है, फ्री विल की कमी हो जाएगी, उत्साह की कमी हो जाएगी आपके अंदर। ठीक है, ये ये कुछ चीजें हैं। जैसे मीन लगन है, मीन लगन में जुपिटर छठे भाव में है और राहु उसको देखता है, तो आपके अंदर वो पैशन, वो फायर को कम कर देगा।
तो लग्नेश छठे भाव में है, आपकी ऊर्जा कहाँ? छठे भाव में। आप जीवन भर लोन, शत्रुता, कर्ज, है ना, मतलब इन्हीं चीजों से आप सराउंडेड रहेंगे। ऑन एंड ऑफन आप देखेंगे कि आपके जीवन में ये सारी चीजें आ रही हैं। हालांकि ये पोजीशन उन लोगों के लिए अच्छा है जो लॉ में काम करते हैं, ऑडिट में, इंस्पेक्शन में जाते हैं, डॉक्टर, मेडिकल फील्ड में जाते हैं, जहां पे आपको एरर फाइंड करना है, आपके लिए वो अच्छा है, आपके अंदर वो आएगा चीजें, आप अपनी ऊर्जा को वहां कर, खर्च करेंगे सबसे ज्यादा। ठीक है, चीजों को प्रोकेस्टिनेट करना कई बार लग्नेश छठे वाले व्यक्ति के चार्ट के अंदर देखा गया है। लग्नेश छठे भाव में हो तो आपके मामा, मदर की सिबलिंग्स के लिए कहीं ना कहीं प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। ठीक है, शत्रुओं का नाश करता है। लग्नेश छठे भाव में हो तो शत्रुओं के लिए खराब, क्योंकि लग्नेश जिस भाव में गया वहां कोई ना कोई दिक्कत जरूर है। लग्नेश जब सप्तम भाव में जाता है तो सबसे बड़ी बात, जैसे सैटर्न या मंगल जैसा प्लैनेट, शनि या मंगल जैसा, तो आपकी मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, होने में दिक्कत या होने के बाद दिक्कतें, ईगो क्लैशेस, सामने वाले ऑपोजिट सेक्स की तरफ ज्यादा अट्रैक्शन देगा आपको, या उसकी नजरों में सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनना, उनके उनके ऊपर थोड़ा सा डोमिनेंस क्रिएट करना, ये हो सकता है आपके अंदर सामने वाले व्यक्ति के ऊपर, जरूरी नहीं आपका लाइफ पार्टनर। तो कई बार ऐसे लोग इंडिविजुअली, क्योंकि इंडिविजुअलिटी है, लग्नेश क्या है आपकी इंडिविजुअलिटी है, तो आपकी इंडिविजुअलिटी कहाँ गई? सप्तम भाव में। कई बार लोग अकेले चलना पसंद करते हैं, ये भी होता है यहाँ पे। जैसे सूर्य जैसा प्लेनेट लग्नेश है, सप्तम भाव में बैठा हुआ है, कुछ ना कुछ इंडिविजुअलिटी है आपकी वहां पे, कुछ कोई ना कोई जिद है आपकी वहां पे कि ऐसा नहीं है तो ऐसा है, है ना, शादी करूंगा तो उसी से करूंगा, ये भी हो सकता है। तो लग्नेश सप्तम भाव में है, सप्तम भाव से जुड़ी हुई चीजों में आपका कर्म सबसे ज्यादा बर्न होगा। आप ये देखें, शुक्र को देखें, अगर अफ्लिक्शन में है तो शादी में प्रॉब्लम है, पत्नी से बनती नहीं है या पति से बनती नहीं है, उसी की सेवा में, या उनकी तबीयत बहुत खराब है, उसी में आप लगे हुए हैं जीवन में। लग्नेश सप्तम भाव में हो तो बिजनेस का योग है, मरकरी के साथ हो तो बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन पड़ता है। ठीक, तो ऐसे रिजल्ट चेंज होंगे जरूर। सामने वाले को अगर आपका लग्नेश सप्तम भाव में नीच का है या मान लीजिए मैलेफिक के साथ है, तो आप सामने वाला आपके ऊपर हावी हो जाएगा। लेकिन अगर आपका बहुत अच्छी स्थिति में बैठा हुआ है तो आप सामने वाले के ऊपर हावी हो जाएंगे। ठीक है, तो लग्नेश सप्तम भाव में ये करता है। लग्नेश जब अष्टम भाव में बैठा हो तो आप अपने कर्म को कहाँ एग्जॉस्ट कर रहे हैं? इन लॉज के लिए। हो सकता है आप, आप रिसर्च में कर रहे हैं, आपका बॉडी एंड सोल वहीं पे है, रिसर्च में है आप, कमीशन है, या इंसॉल्वेंट हो गया है आपके माता पिता या कुछ, और आप जो है कमाने में लगे हुए हैं, या उसी लोन की वजह से आप दिक्कत में हैं। लग्नेश अष्टम भाव में कई बार षड्यंत्र का शिकार होना पड़ता है ऐसे लोगों को, धोखा हो जाता है ऐसे लोगों के साथ।
तो लग्नेश अष्टम भाव में कमीशन के थ्रू, एल आई सी के थ्रू, मतलब बहुत सारी चीजों से हो सकता है आप इन्वॉल्व हैं, हो सकता है आप ज्योतिष में बहुत ज्यादा रुचि रखते हैं, वो आपको एग्जॉस्ट करेंगे, आप ऊर्जा को खर्च करेंगे, आप, आप वहां पे अपने कर्म को बंद करेंगे। तो लग्नेश का आप ये समझिए कि छह आठ बारह में जाना, ये उन लोगों के चार्ट में पाया जाता है जो डॉक्टर्स होते हैं, हीलर्स होते हैं, एस्ट्रोलॉजर्स होते हैं, रिसर्चर्स होते हैं, साइंटिस्ट होते हैं। अपनी सेहत खराब हो नो डाउट, लेकिन अष्टम भाव, क्योंकि लग्नेश का एक क्वालिटी और है, वो है कि वो एक अच्छे भाव का स्वामी है। तो जब वो अच्छे भाव का स्वामी है तो कुछ ना कुछ अच्छा भी जरूर करेगा, वहां से कुछ ना कुछ उपलब्धियां भी देगा आपको, कुछ ना कुछ अचीवमेंट्स भी वहां से देगा आपको, ठीक है। तो लग्नेश अष्टम भाव में हो तो आप एक बहुत बड़े एस्ट्रोलॉजर, आप एक बहुत अच्छे रिसर्चर्स, खोजी प्रवृत्ति और एक साइंटिस्ट बन सकते हैं, ठीक। लग्नेश अगर नाइन्थ हाउस में है तो नवम भाव की चीजें, कई बार आवश्यकता से ज्यादा धार्मिक चीजों में इन्वॉल्व हो जाना, कट्टरता आ जाना, ये इसका नेगेटिव पॉइंट है। लेकिन नवम भाव आपका गुरु का है, नवम भाव आपका हायर एजुकेशन का है, हायर लर्निंग का है, धार्मिक यात्राओं का है, मंदिरों का है। हो सकता है आप मंदिर निर्माण में बहुत ज्यादा रुचि रखते हैं, हो सकता है आपकी पिता के साथ कुछ दिक्कतें हैं, गुरु के साथ कुछ दिक्कतें हो जाएं, आप अपनी ऊर्जा को नाइन्थ हाउस यानी धर्म, धार्मिक कार्यों, हायर नॉलेज या धार्मिक यात्राओं में खर्च करेंगे। नवम भाव उस चीज का है, ठीक है। आप जस्टिस लविंग है, आप रूल एंड रेगुलेशंस को बहुत ज्यादा मानने वाले लोग हो सकते हैं। बड़े बड़े जजेस और लॉयर्स के चार्ट में जो रूल और लॉ को इम्प्लीमेंट करते हैं उनके चार्ट में लग्नेश नाइन्थ हाउस में पाया जाता है। आपका संबंध सीधा सीधा भाग्य से है, तो कहीं ना कहीं जैसे जैसे आप बढ़ेंगे आगे तो आपको भाग्यशाली जरूर बनाएगा। आपका अगर एक शुभ ग्रह लग्नेश है और वो नवम भाव में बैठा हुआ है, पिता का क्वालिटी आपकी पर्सनैलिटी में ज्यादा आएगा। जैसे हो सकता है कि जैसे फॉर एग्जांपल आपका धनु लगन है, जुपिटर नाइन्थ हाउस में बैठा हुआ है फायर साइन में, पिताजी गंजे हैं, आप भी गंजे हैं, उनके सिर में कम बाल है, आपके भी हैं, बहुत ज्यादा हो सकता है कि नवम भाव पिता का भी है, नवम भाव भाग्य का भी है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं आपके जीवन में सारी चीजें घटित हो सकती है। लग्नेश आपके दशम भाव में बैठा या सूर्य मंगल की युति भी अगर दशम भाव में है तो भी लागू है। तो आप अपने आप को सबसे ज्यादा एग्जॉस्ट कहाँ कर रहे हैं? अपने करियर को लेकर की चीजों में, या तो बहुत ज्यादा इन्वॉल्व है आप काम में, या आपका करियर अनस्टेबल है जिसकी वजह से आप बहुत ज्यादा परेशान हैं, ठीक है। मतलब आप अपने आप को एग्जॉस्ट करते हैं दशम भाव की चीजों में, अपने करियर में, अपने वर्क प्लेस में।
लग्नेश दशम भाव में हो तो ये इंडिपेंडेंट काम करने का एक योग हो जाता है। जैसे आपका मान लीजिए मिथुन लगन है, अब मिथुन लगन में आप देखें कि बुध नीच का हो जाता है दशम भाव में, भले ही वो नीच का है लेकिन वो केंद्र में बैठा हुआ है। ऐसी स्थिति में आपको लगन में बैठे हुए ग्रह, बुध के ऊपर बैठे, बुध के साथ बैठे हुए ग्रहों को बहुत अच्छे से एनालाइज करना है। अगर दशम भाव में है तो ये व्यक्ति नीच का है लग्नेश, तो आप ये समझिए कि ये व्यक्ति अब करियर में डुअलिटी की वजह से परेशान रहेगा, अपने डिसीजंस की वजह से, अपनी इंटेलिजेंस को जो पढ़ा है उसको सही से यूटिलाइज नहीं कर पाएगा दशम भाव में, करियर में। इस वजह से वो बहुत ज्यादा एग्जॉस्ट करता है अपने आप, बर्न करता है, पूरा फोकस उसका लाइफ का वहां पर है। लग्नेश अगर ग्यारहवें भाव में बैठा हुआ है, ग्यारहवां भाव इनकम का है, सोर्स ऑफ इनकम का है, पैसा कितना आएगा, कहाँ से आएगा, तो हो सकता है लग्नेश ग्यारहवां वाला ये बहुत सोचता है कि धन कैसे बनाया जाए, कैसे डबल किया जाए, आगे कैसे बढ़ा जाए, नेटवर्क कैसे बढ़ाया जाए। ग्यारहवां भाव ग्रोथ का है तो ये व्यक्ति जैसे जैसे जीवन में आगे बढ़ेगा तो इस ये अपने परिवार की स्टेटस को ऊपर उठाएगा। ये व्यक्ति कड़ी मेहनत के बाद अपने जीवन में धन की प्राप्ति करेगा, क्योंकि ये ग्रोथ का हाउस है, ये ग्रोइंग हाउस है, उपच्य भाव कहा जाता है इसको। लग्नेश अगर ग्यारहवें में बैठा और उसकी अच्छी खासी पर्सनालिटी हो सकती है जब तक कि लगन में कोई मैलेफिक प्लैनेट ना बैठा हो, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं ये व्यक्ति को रोग, कर्ज और कोर्ट केसेस, ये सारी चीजें भी दे सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप ये देखें कि टॉरस असेंडेंट है, टॉरस असेंडेंट में लग्नेश ग्यारहवें में बैठा, वृषभ लगन में शुक्र ग्यारहवें में बैठा, उच्च का बैठता है, तो बड़े भाई से दिक्कतें हो सकती हैं ऐसे लोगों को, है ना, बड़े भाई से दिक्कतें हो सकती हैं, ईगो क्लैशेस हो जाते हैं, लेकिन ये स्वयं अच्छी खासी पर्सनैलिटी होगी। जैसे जैसे जीवन में ग्रोथ आगे बढ़ेगा, धन की बढ़ता चला जाएगा, उसको मल्टीप्लाई करेगा, ठीक है, देखने में सुंदर होगा, क्योंकि आप देखिए लग्नेश शुक्र है और वो एग्जॉल्टेड हो गया ग्यारहवें भाव में। व्यक्ति एक्सपेंड करेगा, बड़े नेटवर्क के लिए काम करेगा, नेटवर्क को बनाने के लिए, नेटवर्क को बढ़ाने के लिए, जैसे आजकल सोशल मीडिया, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, इन सब चीज़ों पे होता है, ठीक है। लग्नेश अगर बारहवें भाव में बैठा, बारहवां भाव व्यय का है, बारहवां भाव फॉरेन का है, एक्सपेंडिचर का है, हॉस्पिटल का हो, हो सकता है व्यक्ति इन्हीं चीज़ों में इन्वॉल्व है, कुछ ना कुछ चला हुआ है, किसी ना किसी को कोई ना कोई बीमारी चली हुई है, या ये व्यक्ति फॉरेन में काम कर रहा है, क्योंकि लग्नेश बारहवें में चला गया, अपने ऊपर ध्यान नहीं दे रहा, लेकिन दूसरों को एक्सपेंडिचर है ना, किसी का एक्सपेंडिचर मेंटेन कर रहा हो, एक्सपेंडिचर डिपार्टमेंट में काम कर रहा हो।
लग्नेश बारहवें भाव में बैठता है तो ऐसे लोगों का इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग होता है। लग्नेश बारहवें वाला हो सकता है अपनी सेहत पे ध्यान नहीं दे रहा है, लेकिन दूसरों के लिए तत्पर है चीजें करने के लिए। गिविंग नेचर हो जाता है लग्नेश बारहवें भाव में होता है। ऐसे लोग देने में ज्यादा विश्वास रखते हैं, बहुत अच्छे गाइड, कंसल्टेंट, टीचर होते हैं लग्नेश जब बारहवें भाव में बैठता है। आप बारहवें भाव की चीजों में एक्टिव रह करके आप अपने कर्म को एग्जॉस्ट करते हैं, आप एग्जॉस्ट भी वहीं पे होते हैं। नींद का प्रॉब्लम, रात को ज्यादा एक्टिव होना, बिहाइंड द कैमरा काम करना, है ना, बेड पे जाते ही और लोग सोते हैं, ये लोग जागते हैं, ठीक है, तो इस वजह से ये एग्जॉस्ट करेंगे अपनी एनर्जी को, है ना। तो ऐसे लोगों को ये है कि आप अपना प्रॉपर नींद लें, अपना आराम लें। ऐसे लोग दूसरों के लिए हमेशा कार्य करते हैं, हमेशा जीवन भर जीवन इनका दूसरों के लिए होता है। जैसे लग्नेश लगन में हो तो ये है कि अपने लिए सोचेगा, कंफर्ट है, भले पैसा नहीं है, करियर नहीं, लेकिन कंफर्ट है, अपने लिए आराम है, बहुत सारी चीजें हैं, अपने ऊपर फोकस भी है, ध्यान भी देना है। लेकिन लग्नेश बारह वाले का उल्टा हो जाता है, आध्यात्मिकता की तरफ, एकांत की तरफ ज्यादा जाते हैं। फॉरेन में काम करने वाले, फॉरेन में रहने वाले का ये it is a one of the combination. तो ये किसी भी फॉर्म में मैनिफेस्ट हो जाएगा। कोई ना कोई बीमार है, कोई ना कोई बीमारी पे खर्च हो रहा है, तो ये और खर्चीला स्वभाव देगा, इंडिविजुअलिटी की कमी हो जाती है, स्प्लिट माइंडेड हो जाता है लग्नेश जब बारहवें भाव में होता है। कई बार डुअलिटी रहती है दिमाग में, अपने को इंपॉर्टेंस कम देता है। तो लग्नेश बारहवें वाला दूसरों को देने के लिए पैदा होता है, इसलिए वो बहुत हम्बल भी होता है। लग्नेश लगन वाले को उठा लीजिए और लग्नेश बारहवें वाले को उठा दीजिए, लग्नेश बारहवें वाला ज्यादा हम्बल होगा, झुकना जानता है वो। लग्न आपकी ईगो है, जैसे जैसे आप डेवलप होते हैं आपकी कॉन्शियसनेस बढ़ती है, तो आपके अंदर एक फियर, एक ईगो, बहुत सारी चीजें आने लगती है। बारहवां भाव ईगो को त्याग करने का, इसलिए वो मोक्ष का है। हालांकि मैं रेमेडीज नहीं बताता हूँ, लेकिन अगर आप रेमेडीज करना चाहते हैं तो जो चीजें मैंने लग्नेश की बारह भाव में बताई हैं प्रेडिक्शंस, आप उसी में से रेमेडीज निकाल सकते हैं कि मुझे क्या करना है। अगर आपका लग्नेश अच्छा है तो मुझे कहाँ पे फोकस करना है। लग्नेश फोर्थ हाउस में तो मैं मदर के साथ अच्छा रहूँ, मदरलैंड, लोगों के लिए कुछ करूँ, पब्लिक के लिए, आम आम जनता के लिए कुछ करूँ जीवन में, कंस्ट्रक्शन करूँ। मान लीजिए लग्नेश फोर्थ हाउस में है, नाइन्थ लॉर्ड के साथ बैठा, तो ऐसा व्यक्ति मंदिर का निर्माण करता है, कंस्ट्रक्शन के कार्य करता है, ठीक है, ये सारी चीजें कर सकते हैं आप, ये रेमेडी हो सकता है, है ना। हाउएवर ये आपका एक अच्छा कर्म है जो आप अपने लग्नेश को बेस बना करके आप कर रहे होंगे, अपनी साइकोलॉजी को चेंज करके, ठीक। उम्मीद है भाई आपको समझ में आया होगा। अभी हम ऐसे ही लग्नेश के कंजंक्शंस को भी पढ़ेंगे, लग्नेश किस नक्षत्र में है वो भी पढ़ेंगे, और हम ऐसे ही आगे बढ़ेंगे, ठीक है। लेते हैं अलविदा आपसे, धन्यवाद।